हेलो दोस्तों दोस्तों अक्सर ऐसा होता है कि हम लोग Bluetooth headphone यूज करते हैं और Bluetooth headphone में थोड़ी सी वायर यदि खिंच जाती है, जैसा कि ये देख लो, तो ये टूट जाता है। जैसा कि मैं आप देख पा रहे हो, ये headphone Bluetooth headphone है जो थोड़ा सा खिंच जाने के कारण ये इस तरह से टूट जाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि आप इसे कैसे repair कर सकते हो। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो दोस्तों। ये देखो, हो सकता है कि ये फॉल्ट आप भी कभी इस तरह का प्रॉब्लम आपके Bluetooth के साथ भी हुआ हो कभी न कभी। तो अगर आपके आपके headphone के साथ भी ऐसा हुआ है तो आप उसे आसानी से repair कर सकते हो बिना किसी खर्च का। बस आपके पास सोल्डरिंग आयरन होनी ही चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि बिना सोल्डरिंग आयरन के भी काम करने के लिए लोग सिखाते हैं, बट इस वीडियो में ये संभव नहीं है। आपके पास सोल्डरिंग आयरन यदि है तो आप इसे बना सकते हो। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो। तो दोस्तों ये है Bluetooth जो कि लोकल मार्केट से लिया गया था और ये अभी ख़राब हो गया। ये देख लो, इसका वायर जो है काफ़ी कमज़ोर है। इस तरह का फॉल्ट दोस्तों आप यदि ऑर्डिनरी Bluetooth लेते हो तो आपको अक्सर ये परेशानी झेलनी पड़ती है कि उसका वायर टूट जाता है। ये देखो, ये जो स्पीकर बड्स है वहाँ से ही तार टूटता है। ये फॉल्ट आपको जनरल headphone वायर में भी दिखेगा और headphone Bluetooth headphone में भी दिखेगा। headphone के ऊपर दोस्तों हमने और एक वीडियो बनाया हुआ है जो कि काफ़ी पसंद किया जा रहा है। अगर नहीं देखा है तो वो ज़रूर देखो। यदि आपका Bluetooth headphone पानी में गिर गया या यदि इसमें पानी चला गया तो आप उसे कैसे ठीक करोगे, वाटर सोल्यूशन के ऊपर हमने वीडियो बनाया है, अगर नहीं देखा है तो ज़रूर देख लेना। और चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। इसको ओपन करना थोड़ा सा चैलेंज रहता है क्योंकि अगर आप इसमें झटका दे दोगे ज़्यादा ज़ोर से, यदि इसमें लग जाएगा पेचकस वगैरह से, तो इसका अंदर का जो कंपोनेंट्स है वो टूट जाएगा, है ना। हमें तो लगा कि भाई ये भी टूट गया, बट ऐसा हुआ नहीं। ये देखो, काफ़ी महीन पार्ट्स रहता है इसके अंदर, गैलेनियम ट्रांजिस्टर रेजिस्टेंस पीएफ सारा रहता है और एक आईसी रहती है। ये देखो आईसी आप देख पा रहे होगे। और ये बैटरी है दोस्तों, इसका नीचे ये जो बॉक्स दिख रहा है स्टील का, ये इसकी बैटरी है। यहाँ पे इसका माइक है। और ये देखो, ये माइक स्टैंड इसका टूट गया, बट उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि वो आधा ही टूटा है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि यदि आप इसे ओपन करो तो आप इसे अच्छे से सावधानीपूर्वक ओपन करो, क्योंकि इसे ओपन करने में बहुत कठिनाई होती है। दोस्तों ये वीडियो थोड़ा लंबा है, बट आपको इसे repair करने में जो भी चैलेंजेज आएंगे वो आपको इस वीडियो में दिखेगा। मैं वीडियो में ज़्यादा कट तो नहीं लगाया, थोड़ा बहुत कट और स्पीड मैंने बढ़ाया इसलिए भी है कि ये वीडियो लगभग तीस मिनट का हो गया था, जो कि बहुत ज़्यादा लंबा हो गया था, तो मैंने उसे थोड़ा छोटा किया है। तो ये देखो, ये इसका सर्किट बोर्ड है।
इसे मैं हाथ से जब ऑन करना चाह रहा तो इसका पुश पुल बटी बटन जो है वो नहीं ऑन हो रहा है, बट उसको जब पेचकस वगैरह की सहायता से हम इसे ऑन कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो इसके वायर को हटा लेना है, जो वायर ख़राब हो गया है। ये वायर जो प्लास्टिक है ये अजीब सी प्लास्टिक है, पता नहीं क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि ये प्लास्टिक गीला गीला सा हो रहा है और जहाँ तहाँ से टूट रहा है। तो सबसे पहले इस वायर को काट लेते हैं। आप कैंची या कटर की सहायता से इसे काट लेना। इसे काट के हटा ही देते हैं। और ये देखो दोनों साइड का वायर को आपको काट के हटा लेना है सर्किट से। ये वायर को भी यहाँ से निकालना पड़ेगा, तो इसे खींच के ही निकाल लेंगे। ये देखो दोस्तों, इसे खींच के निकाल लेंगे इस तरह से। ये देखो ये वायर बिल्कुल ख़राब हो गया है। अंदर का वायर जो है कॉपर वायर वो बहुत अच्छा है, बट ऊपर का जो प्लास्टिक है वो सड़ना शुरू हो गई, पता नहीं किस कारण से, बट ये बिल्कुल ख़राब हो गया है। और इस वायर को अब सोल्डिंग यहाँ से हटा लेंगे। सोल्डिंग हटाने के क्रम में आपको ध्यान देना है दोस्तों कि बोर्ड को ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत महीन आईसी लगी हुई है। यदि बोर्ड को ज़्यादा गर्म करेंगे तो वो आईसी शायद उड़ जाए, यानी शॉर्ट कर जाए। तो आपको बहुत ही जल्दी जल्दी में काम करना है थोड़ा। और अगर आपके पास 10 वाट का सोल्डर है तो और अच्छा है। मैं तो 35 वाट के सोल्डर से काम कर रहा हूँ, बट इसमें आपको ज़्यादा देर बोर्ड को हीट नहीं करना, आप कोई भी सोल्डर उपयोग में ला सकते हो। ये देखो, ये दोनों पट्टी का वायर हमने हटा दिया। इसका जो स्पीकर है दोस्तों, इसका जो बर्ड्स है दोनों, वो ओपन होना उसका बहुत ही मुश्किल है। उस पर मैं अलग वीडियो बनाऊंगा अगर वो ओपन हुआ तो। ये देखो इसका आईसी है, फंक्शन आईसी, और जब मैं इसे ऑन कर रहा हूँ तो ये ऑन भी हो रहा है। ये ब्लू एलईडी जल रही है। आपको इस तरह का पुराना कोई भी स्पीकर का टूटा हुआ बड्स लेना है, यानी टूटा हुआ स्पीकर लेना है। ये देखो इस टाइप का स्पीकर repair हो सकता है दोस्तों। इस पर भी हमने वीडियो बनाया है, अगर नहीं देखा है तो देख लो। और अगर अभी तक नहीं देखा है हमारे चैनल पे विजिट करो, वो वीडियो आपको मिल जाएगा। और ऐसे मैं इसका, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा। हमें कोई भी पुराना headphone का वायर लेना है और उसका स्पीकर लेना है, इस तरह से फिट करना है। जैसे मैं फिट कर रहा हूँ आप देख लो, इसे इस तरह से फिट करना है। हो सकता है कि आपके पास अगर headphone का नीचे का पिन यदि टूटा है तो आप ऊपर का पूरा headphone का वायर यूज कर सकते हो स्पीकर के साथ। और अगर आपके पास कोई भी टूटा फूटा स्पीकर है तो आप उसे इस तरह से repair कर सकते हो। ये देख लो, मैं इसके लिए इस तरह से इसको ओपन सारा सोल्डिंग वगैरह करके दिखा रहा हूँ, क्योंकि हमारे पास टूटा हुआ ही सारा सिस्टम था ये। इस तरह से इसमें सोल्डिंग कर लेना है दोस्तों। ये स्पीकर ख़राब नहीं होता है, बस ये टूट फूट जाता है, इसके कारण से हम लोग इसको फेंक देते हैं। जबकि बनावट के दृष्टिकोण से ये बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देती है और बहुत अच्छा आवाज़ इसमें आता है, क्योंकि इसका जो रबड़ है वो बिल्कुल हमारे ईयर के साथ फिट कर देता है, हवा भी जाती नहीं है, इसके वजह से ये आवाज़ बहुत अच्छा देता है, इसका साउंड क्वालिटी बहुत अच्छा रहता है।
इस तरह से इसको बंद कर देना है। ये हमारा एक सेट कंप्लीट हो गया एक साइड का। अब हमें दूसरे साइड के लिए, ये देखो हमने एक स्पीकर लिया, ये किसी दूसरी कंपनी का स्पीकर है। अब हमें करना क्या है, इसके वायर को निकाल लेना है इस तरह से। क्योंकि एक जैसा ही स्पीकर दोनों साइड लगाएंगे तो देखने में भी अच्छा लगेगा, नहीं तो फिर देखने में भद्दा लगेगा। ये देखो इसको हटा देना है। और इस तरह से हमें दो पेयर बना लिया। वीडियो हमने थोड़ा सा हटा दिया बीच से, क्योंकि उसको भी जोड़ना, जोड़ते हुए दिखाना कुछ खास नहीं था, क्योंकि एक स्पीकर हमने कनेक्शन करके दिखाया आपको सीखने के लिए, वो वीडियो काफ़ी, वो उतना ही काफ़ी है। और इस तरह से हमें दोनों वायर इसके आउटपुट यानी इसके जो स्पीकर आउटपुट है वहाँ पे हमें जोड़ देना है इस तरह से। ये हमने एक साइड जोड़ दिया। दोस्तों वीडियो का स्पीड हमने थोड़ा बढ़ा दिया है, उसके बावजूद वीडियो 11-12 मिनट का हो रहा है। बट इस वीडियो में आपको वो सारे चैलेंजेस दिखेंगे जो चैलेंजेस आपको बनाने में आएंगे, क्योंकि अगर आपके पास कोई भी पुराना Bluetooth जो आपने फेंक दिए हो, वो इस वीडियो को देखने के बाद आप ज़रूर एक बार निकालना और प्रयास करना, वो यकीन मानो वो ज़रूर ठीक हो जाएगा। बहुत ही आसान है इसको ठीक करना। और दोस्तों इसको सोल्डिंग करने के लिए मैंने कई सारे लोगों का वीडियो देखा, उसमें बताया जा रहा है कि पहले इस पर माचिस मारो। ऐसा बिल्कुल मत करना। इसमें कपड़ा और इंसुलेशन दोनों मिला हुआ रहता है, बट इंसुलेशन को हटाने के लिए हमें माचिस मारने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि यदि माचिस मारेंगे तो लंबी दूरी तक उसका इंसुलेशन हट जाएगा और फिर वो बाद में वायर शॉर्ट कर जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, इस पर थोड़ा सा पेस्ट लगाना है और इस तरह से जैसे मैं कर रहा हूँ थोड़ा देर तक आपको इस पर सोल्डर सटा के रखना है। ये देखो लंबे समय तक आप जब सोल्डर इस पर सटा के रखोगे तो ये अपने आप वहाँ से इसका कॉपर आ जाएगा बाहर और इंसुलेशन थोड़ा सा खिसक जाएगा और बाकी पीछे का भाग कुछ भी नहीं होगा। इस तरह से ही आप करना, इस पर माचिस वगैरह मत मारना। मैं अपनी हर वीडियो में बताता हूँ, जो भी वीडियो मैं इस तरह का ईयरफोन या Bluetooth के ऊपर वीडियो बनाता हूँ उसमें ये बात ज़रूर बताता हूँ कि आप माचिस पर बिल्कुल मत मारना, क्योंकि माचिस मारने से ये वायर ही ख़राब हो जाएगा। और अगर माचिस मार के आप इसका उपयोग करते हो तो वायर बाद में शॉर्ट करेगा, अगर तत्काल कुछ नहीं हुआ तो बाद में वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा ही करेगा। इस तरह से इसमें भी प्लस माइनस आपको देखना नहीं है, किसी में भी कोई भी वायर जोड़ दो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता इससे। ये देखो हमने इसे जोड़ दिया और सेकंड वाला वायर भी जोड़ देते हैं। आपको वायर में पहले सोल्डिंग कर लेना है, उसके बाद बोर्ड के ऊपर सोल्डिंग करना है ताकि सोल्डिंग करना आसान हो। और ये हो गया, देख लो ये वायर कंप्लीट है। अब हमें इसे फिट करना है। इसे दोबारा से फिट करना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है, क्योंकि इसमें आप देख पा रहे हो इसका माइक का वायर बहुत पतला है और इसका जो इस बैटरी का वायर है वो भी बहुत पतला है। ये देखो हमने इसको ऑन किया, एक बार पहले चेक कर लेते हैं ये काम कर रहा है कि नहीं काम कर रहा है।
तो एक मोबाइल पे इसे कनेक्ट करके देखते हैं। तो सबसे पहले Bluetooth में जाते हैं। Bluetooth इसका ऑन ही है और हमने इसको भी ऑन करके रखा है। ये देखो इसका ब्लू ब्लू एलईडी जल रहा है, ये देखो। अब हम Bluetooth पे क्लिक करेंगे, ये देखो हिताची यहाँ पे लिखा हुआ है और यहाँ पे डन कर देना है, हाईटेक लिखा हुआ है, डन कर देना है। डन करने के साथ ही ये मोबाइल के साथ कनेक्ट हो गया। और ये इस पे मैं जो वीडियो चला रहा हूँ दोस्तों, ये हमारा ही चैनल है वाई टी टेक्निकल। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब करो। इस पर आपको यूट्यूब के संबंध में टिप्स मिलेंगे और बैंकिंग से भी मैं इस पर वीडियो बनाता हूँ, बैंकिंग और फाइनेंस पे। तो ये कंप्लीट हो गया दोस्तों। कॉपीराइट के कारण तो मैं ज़्यादा देर नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरा चैनल है, बट वो दूसरा चैनल है, उस पर मैं भले ना कॉपीराइट दूँ, बट हो सकता है कि यूट्यूब के तरफ से कोई क्लेम आ जाए, इसके लिए मैं उसे भी लंबा नहीं चला रहा। और आपको इसे अब फिट कर देना है। वीडियो काफ़ी लंबा हो चला है तो फिटिंग पे ज़्यादा टाइम मैं नहीं वेस्ट करूँगा, क्योंकि वीडियो लंबा होने से काफ़ी लेंदी हो जाता है। आप लोगों को लगता है कि भाई इतना लंबा वीडियो बना दिया, बट सच्चाई है दोस्तों कि अगर आपको पूरी तरह से सीखना है तो आपको 10-11 मिनट तो देना ही पड़ेगा। बाकी आप इसे मार्केट में यदि दोगे तो वो लोग तो सीधे से बोल देगा कि भाई ये repair नहीं होगा, बट ऐसा होता नहीं है। आप इस पर यदि एक घंटा काम करोगे तो ये ठीक हो जाएगा, और जैसे ही ठीक होता है आपका इसका मतलब है कि तीन चार सौ रुपया का आपको बेनिफिट हो गया। मोस्टली हम लोग Bluetooth ख़राब होता है तो उसे फेंक देते हैं, बट आप फेंकना बंद करो और उसे फेंको मत, उसे repair करो। इस वीडियो को देखने के बाद आप repair कर सकते हो। और ये इस तरह से इसे बंद कर देना है। और अगर आपको वायर की चिंता है, वायर यदि खिंच जाएगा तो आप उसमें ग्लूगन या फिर फेविक्विक वगैरह दे के साट देना अंदर में। गांठ मारने की जगह नहीं है, नहीं तो मैं इसमें गांठ मारता, या फिर उसका पुराना वाला जो क्लैंप है इसे भी आप यहाँ पे फिट कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो यदि पसंद आया तो हमारे चैनल को जरूर करना सब्सक्राइब, और अगर आपको लगता है कि इस वीडियो में आप कुछ समझ में नहीं आया तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, मैं उसका जवाब दूंगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।